तो दोस्तों, हमने इसी सप्ताह में एक वीडियो बनाया था, जिस video में हमने आपको बताया था इस rivil civil tape का यूज़ कैसे करें, यानी तुरपाई से कैसे बचें। अगर आप तुरपाई करना चाहते हैं तो आप इस rivil civil tape का यूज़ करके तुरपाई से बच सकते हैं और इमरजेंसी में, जल्दी में है अगर आप, तो इस rivil civil tape का यूज़ करके तुरपाई से बच सकते हैं, यानी एक तरीके से तुरपाई कर सकते हैं। और दूसरा टॉपिक ये था, उस video में हमने आपको ये भी बताया था, अगर आपका सूट कहीं से कट जाता है, कैंची से कट लग जाता है, तो बिना silai machine के, यानी बिना हैंड स्टिच वाली सुई से, बिना सुई का यूज़ किए इस rivil civil tape से रफू कैसे करें। तो बहुत ही डिटेल्स में, बहुत ही अच्छी तरीके से उस video में हमने आपको इस rivil civil tape के बारे में बताया था। तो शायद उस वीडियो को कुछ लोगों ने पूरा नहीं देखा था, तो इस वजह से हो सकता है मुझसे कमेंट्स किए होंगे, और हो सकता है उस video में मैं कुछ बताने से रह गया हूँ, मैं मुझसे कुछ चूक हुई हो। तो आज के इस video में हम आपको डिटेल्स में बताएंगे ये rivil civil tape होता क्या है और ये कहाँ मिलता है और इसका कैसे यूज़ करें। वैसे तो इस rivil civil tape का यूज़ वहाँ होता है जहाँ पर कोट पैंट की सिलाई की जाती है, जवार काट, बेस कोट वगैरह बनाए जाते हैं, तो जहाँ पर कोट पैंट का काम होता है तो वहाँ पर उन टेलरों को इस rivil civil tape की ज़रूरत होती है। अगर आप भी एक बिगिनर्स हैं, अगर आपका एक बुटीक है या आप घर पर सिलाई करते हैं, चाहे आप लेडीज़ टेलर हों चाहे जेंट्स टेलर हों, तो आपके लिए भी rivil civil tape बहुत ही काम का हो सकता है, क्योंकि आज की इस video में हम आपको डिटेल्स में बताएंगे अगर आप सूट में तुरपाई करने से बचना चाहते हैं, यानी तुरपाई नहीं करना चाहते हैं, तो आप इस rivil civil tape की मदद से तुरपाई कर सकते हैं। और हम आपके ये भी डाउट्स यानी सवाल के जवाब देंगे, क्योंकि कुछ लोगों ने उस पिछले वाले video में कमेंट्स करके पूछा था कि सर ये टेप छुटता तो नहीं है, तो हम आपको डिटेल्स में बताएंगे ये टेप कैसे काम करता है और कितनी मजबूती के साथ कपड़े को अटैच कर देता है। और हम आपको इस video में ये भी बताएंगे अगर आपसे धोखे से कपड़े पे सूट पर कट लग जाता है तो बिना silai machine के, बिना हैंड स्टिच सुई का यूज़ किए आप इससे रफू कैसे कर सकते हैं, चाहे आपका सीधा कट लगा हो चाहे एल टाइप का तिरछा कट लगा हो, दोनों के लिए हम आपको बताएंगे इस rivil civil tape की मदद से रफू कैसे करें। और आपको ये भी बताएंगे ये rivil civil tape आप कहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं अकील खान और आप देख रहे हैं akeel fashion designer. तो आइए video को स्टार्ट करते हैं। तो इस video में मैं आपको दो तरीके से रफू करने का तरीका बताऊंगा। तो एक रफू तो वो होता है जो बिल्कुल सीधा कट लग जाता है, उस पर रफू करते हैं, और एक कुछ इस तरीके का होता है जैसे हमने इस तरीके से एक ये कट लगा और ये इस तरीके से एल टाइप का कट लग जाता है। तो इस rivil civil tape का यूज़ करके यानी बिना silai machine के रफू कैसे करें और इस तरीके से रफू करना बताऊंगा, बिल्कुल भी पता भी नहीं चलेगा। और मैं आपको ये भी बताऊंगा तुरपाई कैसे की जाती है, यानी तुरपाई को कैसे बचाना है। जहाँ पर हम तुरपाई करते हैं तो हैंड स्टिच जो सुई होती है हमारी, उससे हम तुरपाई करते हैं तो हमको तुरपाई कैसे बचाना है। तो दो, तो दोस्तों पहले हम rivil civil tape को देख लेते हैं। तो rivil civil tape कुछ इस तरीके का होता है। तो जैसा कि देख सकते हैं बिल्कुल ये पन्नी की तरह होता है। तो जब हम इसका यूज़ करते हैं तो ये कपड़े में चिपकने के बाद ये मोम जैसा हो जाता है, बिल्कुल पिघल जाता है, इस पट्टी का पता नहीं चलता है। तो इस rivil civil tape का मतलब ये होता है कि ये दोनों तरफ से चिपकता है, ठीक है, इधर से भी चिपक जाता है और इधर से भी चिपक जाता है। तो ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिलेगा। तो मैं आपको बता देता हूँ आपको किस तरीके से मिलेगा। तो आप उस दुकान पर जाएं जहां पर जेंट्स टेलरिंग का मटेरियल मिलता है, वहां से आपको ये बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो जैसे कि मान लीजिए ये हमारा सूट है और ये हमारे सूट का दामन यानी घेरा है। तो जब हम तुरपाई करते हैं तो इस तरीके से मोड़ते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर इस तरीके से मोड़ने के बाद यहाँ पर हम लंबी सिलाई चलाते हैं यानी कच्चा चलाते हैं और फिर यहाँ पर हम तुरपाई करते हैं। पर हमको हैंड स्टिच नहीं करनी है, हाथ वाली सुई से तुरपाई नहीं करनी है, इस rivil civil tape का यूज़ करके तुरपाई बचानी है हमको। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा ये rivil civil tape बहुत ही मजबूत होता है और जब आप इसको यूज़ करेंगे तो बिल्कुल भी ये कहीं से उखड़ेगा नहीं, कहीं से छूटेगा नहीं, ठीक है। देखिए ये हमारा दामन है, हम प्रेस का यूज़ करेंगे तो हमारे पास गर्म प्रेस होनी चाहिए पहले। तो देखिए हमारा जो दामन होता है, घेरा होता है, यहाँ से हम तकरीबन एक पैर का मोड़ेंगे, तकरीबन आधा या पौन इंच इस तरीके से फोल्ड कर देंगे सूट के उल्टी साइड में। तो ये मान लीजिए आपके सूट का उल्टा साइड है, ये रॉन्ग साइड है ये। तो इस तरीके से हमने बिल्कुल एक बराबर कपड़ा फोल्ड कर देना है। ये जो हमने कट लगाए हैं तो इन कट के बराबर से हमको इस तरीके से मोड़ना है, ये देखें। उसके बाद हमने यहाँ से भी प्रेस लगानी है इस तरीके से। तो देखिए हमने इस तरीके से मोड़ दिया है, जैसा कि देख सकते हैं आप। तो अब आपको यहाँ पर थोड़ा समझना होगा, ध्यान से देखें। तो जहाँ से इस कपड़े की जो किनार है, यहाँ से हम चौक से निशान लगाएंगे इस तरीके से, तीन चार जगह लगा लेंगे इस तरीके से आप, इस तरीके से, ये देखें। उसके बाद हम इस तरीके से हटाएंगे इसको और ये जो हमारा rivil civil tape है इसकी पट्टी लेंगे हम इस तरीके से, ये देखें, देख सकते हैं ये जो निशान लगे हैं थोड़ा सा अंदर रखा है इसको हमने इस तरीके से। तो देखें इस तरीके से हमने इसको रख देना है, तो बिल्कुल सेंटर में बिल्कुल रख दिया है हमने। तो दोस्तों इस तरीके से हमने प्रेस लगा देनी है, बहुत ही आसानी के साथ ये चिपक जाती है। तो दोस्तों कुछ लोग सवाल करते हैं कि ये पट्टी छुटती तो नहीं है। तो दोस्तों छुटने वाली बात ऐसी है, अगर आप सही से चिपकाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं छूटेगी। अगर आप चिपकाते टाइम थोड़ा पानी लगा देंगे यहाँ पर तो और ज़्यादा मजबूती आएगी इसमें, ठीक है। तो कुछ लोग जो सवाल करते हैं कि छुटता तो नहीं है, दोस्तों छुटने वाली बात ऐसी है जो हम हाथ से तुरपाई करते हैं वो भी उखड़ जाती है, वो सिलाई भी खुल जाती है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। और जो हम silai machine से सिलाई करते हैं और बहुत छोटी सिलाई चलाते हैं फिर भी कभी-कभी हमारी सिलाई भी उखड़ जाती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप सोच सकते हैं। तो जब तुरपाई खुल जाती है तो हम तुरपाई भी दोबारा से कर लेते हैं। तो आप चाहें इस पट्टी को भी दोबारा से लगा सकते हैं, पर मेरा मानना ये है अगर आप सही से चिपकाएंगे तो ये कभी भी नहीं छूटेगी। तो देखिए हमने इस तरीके से लकड़ी का टुकड़ा साथ में चलाना है इसके, ये देखें दोस्तों। अभी हम आपको ये भी बताएंगे बिना silai machine के रफू कैसे किया जाता है, दो तरीके से बताएंगे। तो पहले तो आप सीधी साइड से देख लीजिए कितना फिनिशिंग और खूबसूरती के साथ में लग रहा है। मैं आपको पास से दिखाना चाहूँगा, ये देखें तो ये बिल्कुल चिपक चुका है, ये देखें दोस्तों।
तो मैं अगर इस तरीके से पकड़ूंगा दोस्तों तो ये बहुत ही मजबूती के साथ चिपक गया है। तो मैं आपको बिल्कुल ईमानदारी से बता रहा हूँ, बिल्कुल भी आपसे झूठ नहीं बोलता हूँ और बहुत अच्छी तरीके से आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों ये बहुत ही ताकत के साथ खींच रहा हूँ इसको मैं, पर ये यहाँ से छूट नहीं रहा है। अगर आप चाहें तो पहले ख़राब कपड़े पर ट्राई कर सकते हैं इसको, उसके बाद ही अपने सूट में इस rivil civil tape का यूज़ करें। तो दोस्तों बहुत ही मजबूती के साथ चिपक चुका है, मैं बहुत ही ताकत के साथ खींच रहा हूँ, पर ये बिल्कुल भी नहीं छूट रहा है। तो बॉटम मोड़ने के बाद हमको इस तरीके से साइड चाक मोड़ने होते हैं। तो चाक के लिए मार्जिन थोड़ा कम होता है, जैसा कि देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप दोनों साइड से चाक मोड़ सकते हैं। तो दोस्तों आइए अब हम जान लेते हैं रफू कैसे किया जाता है। देखिए दोस्तों कट दो तरीके का लगता है, एक, एक तो सीधा कट लगता है और एक थोड़ा एल टाइप का कट लगता है इस तरीके से। तो हम दोनों कट के बारे में बताएंगे इस rivil civil tape का यूज़ करके रफू कैसे करें, वो भी बिना silai machine के और बिना हाथ वाली सुई के बगैर कैसे रफू करें। तो देखिए मान लीजिए ये हमारा सूट है और हमसे ये सीधा कट लग गया, ये देखिए, तो ये हमसे कट लग गया, ठीक है। चाहे बड़ा कट हो चाहे छोटा कट हो, सेम एक ही तरीका रहेगा। तो आप इसको कैसे सही करेंगे, जितना बड़ा कट लगा है इससे थोड़ा सा बढ़ाकर हम rivil सिविल पट्टी को यहाँ से कट करेंगे, ये देखें। उसके बाद थोड़ा सा पतला कर देंगे इसको, ये देखिए इस तरीके से देख सकते हैं जितना बड़ा कट लगा है थोड़ा सा बड़ा रखा है हमने इस पट्टी को। तो देख सकते हैं जितना बड़ा हमने पीस कट किया है इससे थोड़ा बढ़ाकर हम कपड़ा ले लेते हैं, ये तो यहाँ से हम कट कर लेंगे इसको। तो देखिए हमने इसको रखते टाइम एक सावधानी बरतनी है। तो ये जो कट लगा है इस तरीके से देख सकते हैं आप यहाँ पर, तो, तो हमने कपड़े को इस तरीके से खींचना है। ये जो कट लगा है तो कपड़ा यहाँ से बिल्कुल मिला हुआ रहना चाहिए, कपड़ा बिल्कुल हटना नहीं चाहिए इस तरीके से। उसके बाद हम इस तरीके से rivil सिविल पट्टी को रखेंगे, ये देखें। उसके बाद हमने जो कपड़े का टुकड़ा कट किया था इस पट्टी के ऊपर रख देंगे, ये देखें इस तरीके से रख दिया हमने। फिर इसको कुछ देर रखा रहने देंगे ऐसे ही यहाँ पर। तो देख सकते हैं चिपक चुका है। यहाँ भी आप पानी का यूज़ करेंगे, थोड़ा पानी लगा देंगे यहाँ पर आप, तो ये बहुत ज़्यादा मजबूती के साथ चिपक जाता है दोस्तों। और आप देख रहे हैं akeel fashion designer. तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये देखें उसके बाद हमने इस तरीके से, तो दोस्तों देख सकते हैं पहले तो आप उल्टी साइड से देखेंगे तो ये बिल्कुल आसानी के साथ चिपक गया है, तो ये भी यहाँ से छूटने वाला नहीं है बिल्कुल भी। सीधी साइड से दिखाते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों जो हमारा कट लगा था वो ये वाली जगह है, तो बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखें तो बहुत ही स्पेशल तरीके से फिनिशिंग के साथ हमारा रफू हो गया है और यहाँ पर सिलाई करने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। अब बात करते हैं अगर एल टाइप का कट लग गया यानी इस तरीके का कट लगा है तो आप किस तरीके से रफू करेंगे, वो भी बिना silai machine के। तो देखिए हम पहले हम कट लगाते हैं, ये देखें, ये देखिए, ये देखें दोस्तों, कुछ इस तरीके का कट लग जाता है हमसे कभी-कभी, तो हम इसको कैसे सही करें। तो देखिए हमने इसको इस तरीके से बिल्कुल मिलाकर रख देना है यहाँ से। इस तरीके से हम पट्टी को दो हिस्सों में कट करेंगे। तो पहले इधर वाले कट के हिसाब से कट करेंगे, हम थोड़ा बढ़ाकर कटिंग करेंगे, उसके बाद हम यहाँ से रखेंगे। ये देखें, तो आप चाहें तो पट्टी को थोड़ा पतला कर सकते हैं। उसके बाद हमने कपड़े का टुकड़ा कट कर लिया है, तो हम इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से। तो ये देखें, तो कुछ देर प्रेस को हम ऐसे ही रखा रहने देंगे। अब देखिए जो कपड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा है इसको हम कट कर सकते हैं यहाँ से इस तरीके से। तो ये देखें दोस्तों, हमने इस तरीके से यहाँ से इस कपड़े को चिपका दिया है। हमने पट्टी के हिसाब से इस कपड़े को यहाँ से कट कर दिया है। पहले आप पास से देखेंगे, देख सकते हैं। उसके बाद अब हम आपको सीधी साइड से दिखाते हैं। ये देखें दोस्तों, तो देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ में हमारा रफू हो गया है और यहाँ बिल्कुल भी पता तक नहीं चल रहा है। तो हमारा ये वाला कट लगा था इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching video.